हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे चैनल एजुकेशन विद Gaurav में। और Uttarakhand lecturer chemistry के लिए हम तैयारी कर रहे थे दोस्तों। तो आपके बीच में मैं लेके आया था इससे पहले p-block का जो Group 13 से रिलेटेड हम वीडियो लेके आ गया था। ओके, तो इस वीडियो के अंदर जो है हम Group 14 को जो है डिस्कस करेंगे, जो कि कार्बन फैमिली से रिलेटेड है। ओके, तो वीडियो को ध्यान से देखिए लास्ट तक और सारी की सारी जो चीज़ें समझते हुए चलिए, आपको लिखने की कुछ भी जरूरत नहीं है। इसका जो पीडीएफ है वो मैं ग्रुप के अंदर डाल दूंगा। ओके, तो फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, लास्ट तक मेरे साथ बने रहिए, बिना वीडियो को बिना स्किप करे हुए देखना। ओके, तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। ओके, तो जैसे कि मैंने बात की, आज हम बात करने वाले हैं किसकी, p-block elements के अंदर कार्बन की जो फैमिली है Group 14 फैमिली के अंदर। ओके, इससे पहले हम Group 13 जो फैमिली है that is boron family, वो हम डिस्कस कर चुके हैं। और जो ये चैप्टर होते हैं दोस्तों, ये पी ब्लॉक्स वाले या डी ब्लॉक्स वाले, ये थोड़ा लेंथी चैप्टर्स हैं, क्योंकि इनके अंदर एक एक जो है आपको ग्रुप को अलग अलग से देखना पड़ता है। इसके अलावा और कोई उपाय नहीं है, क्योंकि अगर सारे ग्रुप को कंबाइंड से देखा जाए तो सब खिचड़ी पक जाएगी, कुछ भी समझ में नहीं आएगा। इसीलिए मुझे इसमें थोड़ा टाइम लग रहा है, क्योंकि नोट्स बनाने में भी थोड़ा दिक्कत होती है और भी बहुत सारे काम पड़ जाते हैं इस वजह से। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का हमारा सेशन। तो जैसे कि मैंने बात की, हम बात करेंगे सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। सबसे पहले उसी की बात होती है जब भी हम ग्रुप को डिस्कस करते हैं, सबसे पहले हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को देखते हैं, जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियोस के अंदर देखा था। देखिए इलेक्ट्रॉनिक जो कॉन्फ़िगरेशन है वो वैसा ही है लगभग जैसे कि पिछले ग्रुप का था। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बस उसमें एक इंक्रीज हो जाएगा। The electronic configuration of valence shell is N S two N P six type का जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा, जिसमें कि आपके जो ऊपर के दो एलिमेंट्स होंगे कार्बन और सिलिकॉन, इसमें केवल एस एंड पी ऑर्बिटल्स जो है पाए जाते हैं। While we go down the group, जब हम जर्मेनियम और सिलिकॉन टिन को देखते हैं, then we have three D and four D groups. So हमारे पास टेन एलिमेंट्स जो हैं आपके डी ऑर्बिटल्स के भी आ जाते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। एंड लास्ट जो एलिमेंट है आपका लेड, जिसके अंदर आपको फोर्टीन जो एलिमेंट्स है वो फोर डी फोर एफ के मिल जाते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें इसके अंदर देखने को मिलती हैं। उसके अलावा हम ऑक्सीडेशन स्टेट की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टू एंड फोर जो है ऑक्सीडेशन स्टेट्स को ये शो करता है, लेकिन डाउन द ग्रुप जो है आपका टू वाली जो है ज्यादा स्टेबल होगी, जबकि ऊपर जो है आपके फोर वाली जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो ज्यादा स्टेबल होगी। तो ये हम आगे जो है देखेंगे कि ऑक्सीडेशन स्टेट के इस प्रकार के रीजन का, इस प्रकार के ट्रेंड का क्या कारण है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसके अंदर आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप समझ गए हैं कि जो ऊपर के दो एलिमेंट्स हैं इसमें केवल पी और एस जो है ऑर्बिटल्स हमारे पाए जाते हैं। While when we go down the group, यहाँ पर जर्मेनियम और टिन के अंदर आपको थ्री डी के और फोर डी के दो ऑर्बिटल मिल जाएंगे, जिसके अंदर दस दस आपको इलेक्ट्रॉन्स मिल जाते हैं। वाइल फोर एफ में आपके फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स मिलते हैं केवल लेड में, यानी कि अंतिम एलिमेंट्स में। ओके, और इसको इस प्रकार से ही लिखा जाता है, उससे निकटवर्ती जो आपका हेलोजन एक नोबल गैस होती है उसके बाद उसको लिखा जाता है ताकि जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है उसको लिखने में सुविधा रहे। ओके, चलिए शुरू करते हैं। अब हमारा आगे आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं कि क्या है हमारा। देखिए नेक्स्ट है आपके पास covalent radii. The covalent radii increases down the group. तो अगेन जो down the group, when we go down the group, यहाँ पर कोवेलेंट जो रेडियाई है उसके अंदर भी एक इंक्रीज स्लाइटली देखने को मिलता है। और यहाँ पर पैटर्न जो ऑलमोस्ट हमने पहले देखा था उसी की तरह रहेगा। जो है जो पहले और दूसरे एलिमेंट है इनके बीच में क्योंकि साइज ऑफ एटम का इंक्रीज ज़्यादा है, मतलब गैप ज़्यादा है, तो इस वजह से देखिए आप कि जो कोवेलेंट रेडियाई है उसका जो गैप है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन उसके बाद के जितने भी एलिमेंट्स हैं उनके बीच में उतना ज़्यादा गैप नहीं है। ये हमने पिछले ग्रुप यानी Group 13 के अंदर भी ये पैटर्न फॉलो किया था। ओके, और आयनाइजेशन एंथैल्पी में भी आप देख सकते हैं कि जो ग्रुप जो कार्बन है उसके बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिवली हाई है, वाइल उसके बाद जब हम जाते हैं नीचे तो उस उतनी ज़्यादा ये हाई नहीं है और धीरे धीरे ये डाउन द ग्रुप इंक्रीज हो रही है, डिक्रीज हो रही है, सॉरी, है ना। तो डिक्रीज होने का कारण मैंने आपको पहले भी बताया था कि नीचे जाते हुए चूंकि साइज ऑफ एटम इंक्रीज होता है, वाइल साइज ऑफ एटम इंक्रीजेज तो मस्ट भी जो आपका आउटर आउटर जो इलेक्ट्रॉन्स है वो क्या होंगे, न्यूक्लियस से थोड़ा दूर चले जाएंगे। दैट्स वाई जो उनका एक अट्रैक्शन फोर्स होगा वो कम हो जाएगा और इस वजह से इलेक्ट्रॉन जो निकालना है वो आसान हो जाएगा। दैट्स वाई आयनाइजेशन एंथैल्पी जो है वो कम हो जाती है। ओके, ये इसका रीजन है। और melting points and boiling points में भी वही ट्रेंड्स लगभग देखने को मिलेंगे। डाउन द ग्रुप जो है वो डिक्रीज देखने को मिलता है जैसे जैसे एटम का साइज इंक्रीज होता है। वाइल इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के अंदर एक थोड़ा सा चेंज देखने को मिलता है, जहां पर जो फर्स्ट एंड सेकंड है उसमें तो आपको डाउन द ग्रुप जाने पर डिक्रीज देखने को मिलेगा, लेकिन उसके बाद के एलिमेंट्स में लगभग लगभग सब में ये इक्वल रहेगी। ओके, और इसका जो कारण है वो हम आगे देखेंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी एंड आयनाइजेशन एंथैल्पी। तो अभी हम उसी की बात करने वाले हैं जो हमने ऊपर देखा था, ठीक है। तो electronegativity decreases from carbon to carbon to silicon but remains the same till lead. तो अभी हमने यही चीज देखी थी कि जब हम डिक्रीज जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है उसको देख रहे हैं तो कार्बन से सिलिकॉन में तो वो क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, है ना, लेकिन उसके बाद लेड तक ये लगभग सेम रह रही है। In general since the size of these elements are small, these elements are more electronegative than carbon 13 elements, है ना। सो बेसिकली यहाँ पर चूंकि एक तो इसका साइज जो है Group 13 के एलिमेंट्स से थोड़ा छोटा ही है, और दूसरा जब हम पीरियड में इधर को बढ़ते हैं लेफ्ट से राइट की तरफ, तो आप देखते हैं कि हम ग्रुप ग्रुप 14, 13 से 14 पे आने पे हम इलेक्ट्रोनेगेटिव जो एटम्स होते हैं यानी कि हेलोजन्स होते हैं उनके और करीब होते जाते हैं। दैट्स वाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है वो Group 13 से इसके अंदर ज्यादा देखने को मिलेगी due to size of atom, और दूसरा पीरियोडिक जो ट्रेंड है वो भी इसमें फॉलो होते हैं। ओके, तो आगे बढ़ते हैं। The ionization decrease, ionization enthalpy decreases from carbon to silicon but then change in an irregular way because of effects of filling the D and F orbitals. The increase in ionization enthalpy from Sn tin to lead is because of their size as well as poor shielding effect of D and F orbitals. तो अगेन आयनाइजेशन जो एंथैल्पी का जो क्रम है, जो दोस्तों हमने पिछले, अ, वीडियोस के अंदर भी देखा है ग्रुप 13 के अंदर, वही चीज यहाँ पर भी है कि जो आयनाइजेशन एंथैल्पी है वो आपका यहाँ से यहाँ तक डिक्रीज हुई है बहुत तेजी से, है ना, लेकिन उसके बाद यहाँ पर बहुत कम जो है इसके अंदर देखने को मिला है, अ, जो डिक्रीज है वो बहुत कम देखने को मिला है। तो बेसिकली यहाँ पर इसका रीजन क्या हो सकता है, वही जो नीचे वाले एलिमेंट्स हैं, क्योंकि उनमें अब डी और एफ इलेक्ट्रॉन्स भी आ रहे हैं, तो डी और जो एफ इलेक्ट्रॉन्स हैं उनकी जो पुअर शील्डिंग है, इसके कारण से क्या होगा कि जो, अ, न्यूक्लियस होगा उसका इफेक्ट जो आउटर इलेक्ट्रॉन्स है उसके ऊपर बना रहेगा। ये न्यूक्लियस है सपोज, और यहाँ पर जो आउटर जो इलेक्ट-, आउटर जो मोस्ट ऑर्बिटल है उसमें सपोज कोई इलेक्ट्रॉन है, अगर यहाँ पर अंदर के जो डी एंड एफ ऑर्बिटल्स हैं इनका जो शील्डिंग है वो खराब होगा तो इसका जो अट्रैक्शन है इनके ऊपर बना रहेगा। That's why इसको निकालना थोड़ा टफ होगा, और इसको निकालना टफ होगा इसका मतलब आयनाइजेशन एंथैल्पी इंक्रीज हो जाएगी। ओके, तो यही कारण है कि नीचे जो है उसके अंदर इंक्रीज हल्का सा देखने को मिलता है। ठीक है, कहाँ से कहाँ तक, आपका एस एन टिन से लेकर ओपीवी लेड तक। ओके, बाकी इसको या ये जो एलिमेंट्स है इसको, इनके जो नाम हैं उनको आपको बाय हैड याद करने हैं। ये आपको ट्रिक्स मैंने आपको पहले ही बता, बता रखी है। आपका कौन सा ट्रिक था इस ग्रुप के अंदर, इस ग्रुप के अंदर, अ, ट्रिक थी आपकी कहे सीता जी सुनो प्रभु, है ना, कार्बन सिलिकॉन जर्मेनियम, अ, एसएन यानी कि टिन एंड लेड। ओके, आगे बढ़ते हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज यानी कि भौतिक गुण। All the elements of group 14 are solid, तो जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सारे सॉलिड हैं, ये हमने पहले बात की थी। The carbon has an extremely high melting point, ये हमने ऊपर टेबल के अंदर देखा कि कार्बन का बहुत ज्यादा हाई मेल्टिंग पॉइंट है, and silicon melt appreciably lower than carbon, but, uh, values for silicon and germanium are still high. तो उनकी वैल्यू जो है वो अप्रोक्सीमेटली तो कम है, लेकिन और अगर हम कंपेयर करें पिछले उससे तो ये ज़्यादा ही है, स्टिल हाई है, लेकिन इस ग्रुप के अंदर सिलिकॉन और जर्मेनियम की सबसे कम होती है। ओके, और इसका रीजन वही है, एक तो पुअर शील्डिंग इफेक्ट जिसकी हमने बात की, और जिसके कारण से जो मेटलिक बॉन्ड्स हैं उसके अंदर वीक हो जाते हैं। The melting point decrease on descending the group because M M bonds becomes weaker as the atoms increases in size. Okay, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगेन हम इसको एक बार दोबारा देखते हैं, मेल्टिंग पॉइंट्स यहाँ पर जो जर्मन टिन एंड लेड है उसमें आप देख सकते हैं कितने कम है और नीचे जाने पर ये डिक्रीज हो रहा है, जबकि ऊपर कार्बन के अंदर ये अप्रिसिएबली बहुत ज्यादा हाई है, क्योंकि नीचे जाने पर जैसे जैसे हम डाउन द ग्रुप जा रहे हैं जो एम एम बॉन्ड यानी कि जो मेटेलिक बॉन्ड्स हैं वो, वो वीकर हो जाते हैं एंड साइज ऑफ एटम भी इंक्रीज हो जाता है। The S N and P B are metallic and have much lower melting point. So basically हमने अभी बात देख लिया ऊपर कि एस एन यानी कि टिन और लेड दोनों का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो मच लोअर है than other elements. And melting point and boiling point both are greater in group 14 than group 13 in corresponding periods. तो अगर हम कॉरेस्पॉन्डिंग पीरियड्स में देखें तो ऑब्वियसली थर्टींथ ग्रुप जो है उससे जो है ये ज्यादा देखने को मिलेगा, क्योंकि साइज ऑफ एटम इनके अंदर जो है अप्रोक्सीमेटली उनसे तो छोटा ही है, तो इस कारण से मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट उनसे थोड़ा ज्यादा, अ, लोअर देखने को मिलेगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे हम ग्रुप के अंदर कॉरेस्पॉन्डिंग जो ग्रुप है उसके अंदर बढ़ते हैं, इसकी बात हो रही है लेफ्ट से राइट की तरफ। The change from non-metal to metal with increasing atomic number is well illustrated in group 14, where carbon and silicon are non-metals, germanium is metalloids and Sn and lead are metals. So basically ये जो ट्रेंड है ये क्लियरली इस ग्रुप के अंदर शो होता है। जब हम ऊपर से नीचे की तरफ आते हैं तो ऊपर हमारे पास है नॉन मेटल, जैसे कि हमने देखा कार्बन पूरा एक नॉन मेटल है। उसके बाद जब हम नीचे आते हैं तो वहां पर आपको मेटलॉइड्स मिल जाता है, जर्मेनियम, है ना। And when we go down the group यानी कि बिलो द ग्रुप, तो यहाँ पर हमारे पास पूरी तरीके से मेटल्स हैं आपके टिन और लेड। तो ये कंप्लीट ट्रेंड जो है इस ग्रुप के अंदर देखा जा सकता है, ऊपर से नीचे की तरफ जाने में non metal, metalloids and then metal. Okay, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे अब केमिकल प्रॉपर्टीज की, रासायनिक गुणों की बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे oxidation state. The most common oxidation states are plus two and plus four. ये अभी हमने ऊपर जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखा तो उसमें भी देखा कि दो प्रकार के ऑक्सीडेशन स्टेट्स ये शो कर रहे हैं, plus two and plus four. The plus two oxidation state becomes increasingly stable on descending the group, यानी कि ऊपर तो आपका प्लस फोर स्टेबल है, लेकिन नीचे डिसेंडिंग द ग्रुप जाने पर प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट धीरे धीरे आपका इंक्रीज हो रही है, स्टेबल हो रही है। The inert pair effect shows itself increasingly in the down in the heavier members of the group. So basically ये क्यों हो रहा है, क्योंकि नीचे वही जो हमने पिछली वीडियो के अंदर भी देखा था, जैसे कि उसके अंदर आपके जो आपके लोअर एलिमेंट्स थे, जैसे कि इंडियम हो गया, थैलियम हो गया, उनके अंदर हमने देखा कि जो दो इलेक्ट्रॉन है एस के, वो अन, वो पेयर्ड रह जाएंगे, वो आपके बॉन्डिंग में पार्टिसिपेशन करेंगे ही नहीं। That's why they become inert pair.
और इन इनर्ट पेयर के रहने के कारण केवल दो ही इलेक्ट्रॉन जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स हैं वही पार्टिसिपेट करेंगे, दैट्स वाई केवल दो ही ये स्टेबल करेगा नीचे वाले एलिमेंट्स में। Okay, so carbon and silicon generally exist in plus four oxidation state, तो ये हमें देखते हैं कहीं इनके एलिमेंट्स पाए जाते हैं इस प्रकार के। And, uh, germanium plus two is strong reducing agent where germanium plus four is stable. अगर हम लेड की बात करें तो यहाँ पर लेड फोर यानी कि S N plus four oxidation state में कोवेलेंट है and stable, while plus S N plus two exist as a simple ions and strong reducing agent की तरह यहाँ पर बिहेव करेगा। यहाँ पर लेड टू पॉजिटिव की बात करें तो वो एक आयनिक है and more stable than lead plus four which is oxidising in nature. So ये कुछ, उम, आयनिक ऑक्सीडेशन स्टेट के ट्रेंड्स देखे जा सकते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए रिएक्टिविटी टुवर्ड्स ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की तरफ हम रिएक्टिविटी की बात करें, carbon forms more oxides than other elements and these oxides differ from those other elements because they contain p pi p pi multiple bonds between carbon and oxygen. So basically यहाँ पर हम देखते हैं इस पूरे ग्रुप के अंदर कार्बन जो है वो एक एक्सेप्शन है, क्योंकि वो सबसे ज्यादा बॉन्ड्स जो है वो या ऑक्साइड कह लीजिए फॉर्म करता है, और उसका रीजन वही है कि इसके अंदर क्षमता होती है P pi P pi multiple bonds बनाने की। आपने देखा होगा जैसे कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड हो गया, कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड्स के कंपाउंड बहुत सारे मिलते हैं। उसी प्रकार से कार्बन के जो ऑक्साइड है, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, उसके अंदर सी ओ जो है आपके उसके अंदर P pi P pi multiple bonds देखने को मिलता है। उसी प्रकार आपके सी एन यानी कि साइनाइड के अंदर देखने को मिलता है। तो ये सारे जो है रीजन होते हैं पी पाई पी पाई जो मल्टीपल बॉन्ड फॉर्म करते हैं कार्बन, उसके कारण से इसके ऑक्साइड्स बहुत ज्यादा नंबर्स में बनते हैं। Silica oxide is commonly called as silica, तो इसके जो ऑक्साइड है बनता है इसको सिलिका के नाम से जाना जाता है। It is widely found as sand and quartz, तो सैंड और क्वार्ट्ज की तरह ये फाउंड किया जाता है। L-, group 14 elements typically forms 4 bonds. So ये 4 बॉन्ड्स, क्योंकि भाई चार जो है संयोजकता है इनकी, तो इनकी जो, अ, नेचुरल टेंडेंसी है वो तो चार बॉन्ड बनाने की है। Carbon can form P pi P pi double bonds and hence CO2 is a discrete molecules in a gas. Si यानी कि silica can not form double bonds using P pi P pi bonds, thus SiO2 यानी कि silica oxide forms as a infinite three dimensional structure and it, it has a high melting solid. So basically यहाँ पर कार्बन तो बहुत सारे मल्टीपल जो है बॉन्ड्स बनाने के कारण, पी पाई पी पाई बॉन्ड बनाने के कारण बहुत सारे डिस्क्रीट मॉलिक्यूल्स को फॉर्म करेगा, लेकिन सिलिका में ऐसा नहीं होगा। सिलिकॉन जो है डबल बॉन्ड फॉर्म नहीं कर सकता है इस प्रकार की बॉन्डिंग करके। इस वजह से वो क्या करेगा, अपने आप को रेप्लिकेट करेगा और इस वजह से एक कॉम्प्लेक्स थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर को फॉर्म करेगा। इसी कारण से इसके जो ऑक्साइड बनते हैं उनका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है। आपने सिलिका के अंदर देखा होगा ये चीज। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, अगर हम जर्मेनियम के ऑक्साइड की बात करें, GeO is difficultly distinctly acid acidic while अगर हम एस एन या लेड के ऑक्साइड की बात करें, they are amphoteric and dissolve in both acids and base. तो ये एम्फोटेरिक इन द नेचर होते हैं germanium and sorry S N यानी टिन एंड लेड के जो ऑक्साइड होते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए, रिएक्टिविटी टुवर्ड्स वाटर। वाटर की तरफ रिएक्टिविटी किस प्रकार से शो करते हैं, तो यहाँ पर carbon, silicon and germanium are unaffected by water, इन पर वाटर का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। S N reacts with steam to give S N O two and H two. So basically ये एस एन टिन है और while react with H two O ये आपका एस एन ओ टू यानी कि टिन का ऑक्साइड फॉर्म करता है और हाइड्रोजन जो गैस है वो फॉर्म करता है। जो पीबी है यानी कि lead is unaffected by water, तो लेड जो है आपका वाटर से अनअफेक्टेड रहता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए रिएक्टिविटी टुवर्ड्स हेलोजन्स। हेलोजन की तरफ रिएक्टिविटी को, को देखते हैं। All the tetra tetrahalides known except lead आपका टेट्रा आयोडाइड, तो सारे हेलोजन्स लगभग ये फॉर्म करता है, केवल किसको छोड़ के, जो आपका पीबी यानी कि लेड का टेट्रा आयोडाइड है उसको फॉर्म नहीं करता है, मतलब वो एग्जिस्ट नहीं करता है, बाकी सारे टेट्राहेलाइड ये फॉर्म करता है। All halides are typically covalent and volatile, जितने भी हेलाइड बनेंगे वो कोवेलेंट होंगे in the nature and volatile होंगे। The exceptions are S N four F four and P B F four. तो ये जो टिन के और लेड के टेट्राफ्लोराइड बनाते हैं ये वो कोवेलेंट नहीं होते हैं स्ट्रक्चर के हिसाब से। ये कैसा स्ट्रक्चर बनाते हैं, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर को बनाते हैं and that's why high melting points solid कहलाते हैं। ठीक है, क्योंकि जब थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर बनता है तो जो स्ट्रक्चर है वो अपने आप को क्या करता है, रेप्लिकेट करता है और इस वजह से ये एक मजबूत स्ट्रक्चर बन जाता है जिसका वजह से उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो इंक्रीज हो जाता है। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए reactivity towards acid and alkali. तो एसिड और एल्कली की तरफ किस प्रकार से रिएक्ट करते हैं देखते हैं। Carbon, silicon, germanium are unaffected by dilute acids, तो डाइल्यूट एसिड से अनअफेक्टेड रहेंगे कार्बन, सिलिकॉन और जर्मेनियम तीनों ही। और जहां तक टिन की बात है, tin in S N in dilute H N O three form S N N O three का होल ट्वाइस। तो यहां पर जो टिन है वो रिएक्ट करता है डाइल्यूट एच एन ओ थ्री से और यहां पर नाइट्रेट बनाता है। साथ के साथ जो लेड है डिसॉल्व करता है in dilute H C L and form sparing sparingly soluble lead chloride यानी कि P B C L two. तो वो एच सी एल से रिएक्ट करता है लेड और बनाता है P B C L two. साथ के साथ जो जैसे कि S N H N O three से रिएक्ट करके ये बनाता है, उसी प्रकार से डाइल्यूट एच एन ओ थ्री से जो है लेड भी रिएक्ट करता है एंड यहाँ पर dissolve quite readily in the dilute HNO3 and form lead nitrate. तो लेड का भी ये नाइट्रेट फॉर्म करता है, यहाँ पर डाइनाइट्रेट आपका फॉर्म हो रहा है। ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन उसको भी ये फॉर्म करता है। Lead also dissolve in organic solvent, sorry organic acids. तो ऑर्गेनिक जितने भी एसिड्स हैं उनके अंदर ये डिसॉल्व करता है। कैसे एसिड्स की बात हो रही है, जैसे ऑक्सैलिक एसिड हो गया, सिट्रिक एसिड हो गया, एसिटिक एसिड हो गया, ये जितने भी एसिड हैं ये ऑर्गेनिक एसिड्स कहलाते हैं। इनके अंदर ये लेड जो है डिसॉल्व हो सकता है। Lead does not dissolve in dilute H two S O four because a surface coating P B S O is, S O four is form. So basically ये क्वेश्चन पूछा भी गया था कि जो लेड है वो क्या करता है, एच टू एस ओ फोर में डाइल, जो डाइल्यूट एच टू एस ओ फोर है उसके अंदर डिसॉल्व नहीं होता है। उसका कारण क्या है, क्योंकि वो सरफेस पर एक कोटिंग बना लेता है पीबीएसओ, यानी कि लेड सल्फाइड, सल्फाइड की जो है वो परत बना लेता है, ठीक है, जिसके कारण से वो डिसॉल्व नहीं होता है। नेक्स्ट देखिए, carbon is unaffected by alkali. अब अगर ये हमने ऊपर एसिड्स की बात की, अगर हम एल्कली से रिएक्ट कराएँ तो कार्बन जो है उसमें भी अनअफेक्टेड रहेगा। Silica reacts slowly with cold aqueous solution of NaOH and readily with hot solution giving solution of silicates SiO4 4 negative. तो बेसिकली जो सिलिका है वो रिएक्ट हो जाएगा दोनों जो एक्वस सॉल्यूशन है NaOH का, और अगर हॉट सॉल्यूशन होगा तो उसके साथ जो है ये ज्यादा तेजी से रिएक्ट करेगा, ठीक है, रेडिली रिएक्ट करेगा हॉट सॉल्यूशन के साथ। S N and lead are slowly attacked by cold alkali and rapidly by hot alkali, giving Na2SnOH का whole six and Na2PbOH का होल सिक्स, यानी कि हेक्सा जो है हाइड्रोक्साइड जो है ये फॉर्म कर रहा है, ठीक है। अ, क्या tin and lead, okay. दस S N and P B are amphoteric, क्योंकि आपने देखा कि ये दोनों ही जो कंपाउंड है ऊपर एसिड से भी इन्होंने रिएक्ट किया, यहाँ पर एल्कली से भी रिएक्ट किया और प्रोडक्ट बनाए। That's why they are amphoteric. There is no evidence of existence of GeHO, यानी कि जर्मेनियम और टिन के जो और लेड के जो हाइड्रोक्साइड है उनके फॉर्म होने के एविडेंस नहीं है। तो कहने का मतलब है ये अनस्टेबल होंगे, ओके। और बाकी सारे जितने ऊपर के हैं आपके, यानी कि, अ, टिन और लेड, उनके जो हाइड्रोक्साइड हैं वो स्टेबल हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एलोट्रॉप्स ऑफ कार्बन्स की बात करते हैं। एलोट्रॉप्स क्या होते हैं? एलोट्रॉप्स यानी कि अपरूप जिनको हिंदी में कहा जाता है दोस्तों। कार्बन जो है आप जानते हैं कि बहुत सारे अपरूप बनाता है और उसका रीजन वही है, due to the property of the catenation and p pi p pi double bond, Carbon exist in a large number of allotropic forms. तो यहाँ पर इसकी जो कार्बन है उसकी कैटिनेशन की जो प्रॉपर्टी है, कैटिनेशन बोले तो जो कार्बन जो है आपका लॉन्ग चेन फॉर्म में इस प्रकार से जुड़ के श्रृंखला बना सकता है, उसी को कैटिनेशन कहते हैं। और पी पाई पी पाई जो बॉन्डिंग है वो यानी कि जो डबल बॉन्ड फॉर्म कर सकता है, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया, carbon carbon double bond, carbon carbon triple bond. तो ये जो इस प्रकार की कैपेसिटी है इसके कारण से ये large number of allotropes form करता है। जिसमें से अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट की बात करें तो उसमें सबसे इंपॉर्टेंट है आपका डायमंड, हीरा जिसको कहते हैं। In diamonds the distribution of the four orbitals result in tetrahedral structure consist with sp3 hybridization. So इसके अंदर एक टेट्राहेड्रल थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर देखा जा सकता है जिसके अंदर sp3 जो है हाइब्रिडाइजेशन कार्बन की पाई जाती है। Each carbon atom surrounded by four carbon atoms each at a distance of 154 picometre के डिस्टेंस पर यहाँ पर कार्बन एटम पाया जाता है। अगर इसमें यूनिट सेल की बात करें इसकी तो वो क्यूबिक होती है, यानी कि एक जो सिंगल सेल होगी वो क्यूबिक सेल होती है और ऐसी बहुत सारी जो सेल्स हैं वो इसमें पाई जाती हैं। छोटा मतलब उसकी सबसे छोटी यूनिट कह रहे हैं तो वो एक क्यूबिक होती है। And strong covalent bond exist in all direction, सभी डायरेक्शन में आपके स्ट्रॉन्ग कोवेलेंट बॉन्ड एग्जिस्ट करते हैं। Thus in melting point abnormally high. So basically जहाँ इस प्रकार का जो कंपाउंड जब भी बनते हैं, जब थ्री डायमेंशनली जो बहुत सारे जो यूनिट सेल हैं वो आपस में जुड़ते हैं और एक लैटिस स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो वहां पर जो उसका मेल्टिंग पॉइंट है वो अप्रोक्सीमेटली बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है। और इसका तो एबनॉर्मली बहुत ज़्यादा हाई होता है, 3930 degree Celsius. That's why it is hardest structure in the earth. तो दुनिया में जो है सबसे कठिन या सबसे हार्डेस्ट जो धातु है, जो हार्डेस्ट जो चीज है वो आपका डायमंड है, है ना, you know that. और इवन ये इतना हार्डेस्ट है कि इसको काटने के लिए भी आपको डायमंड की ही रिक्वायरमेंट होती है। ओके, इस प्रकार का ये स्ट्रक्चर इसके अंदर पाया जाता है, क्रिस्टल स्ट्रक्चर ऑफ डायमंड, जहां पर आपका ये यूनिट जो है क्यूबिक सेल है और प्रत्येक जो कार्बन एटम है वो चार जो कार्बन एटम्स है उनसे सराउंडेड होता है, which at 154 picometre distance. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे ग्रेफाइट की। Okay, so we are talk about we let's talk about graphite. तो आप जानते हैं ग्रेफाइट भी एक कार्बन का एलोट्रॉप है और वेल नोन है कि जो हमने आसानी से हम देखते हैं इसको, जैसे जो पेंसिल है हमारी उसके अंदर ये यूज होता है। And graphite is conductor of electricity, सबसे बड़ी बात तो है ना, तो ये एक कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है। तो graphite is composed of flat two dimensional sheet of carbon atoms. Each sheet is a hexagonal net of carbon atoms and may be regarded as a fused system of benzene ring. So basically इसके अंदर एक टू डायमेंशनल सीट होती है, कैसी, जो कि हेक्सागोनल होती है, जो आपने पढ़ा होगा या नहीं भी पढ़ा तो हम पढ़ेंगे। सॉलिड स्टेट के अंदर जो है अलग अलग प्रकार की पैकिंग होती है, तो उसमें एक होती है हेक्सागोनल पैकिंग। तो उसी प्रकार की इसके अंदर सीट्स पाई जाती हैं और वो सीट्स आपस में कैसे कनेक्टेड होती हैं, वीक वैन डर वाल फोर्सेस से। The layers are held together by relatively weak van der Waals forces. Thus bonding between layers is weak, which accounts for remarkable softness of the crystal. So basically क्योंकि इनके बीच में यार जब वीक वैन डर वाल फोर्स लेयर्स के बीच में स्टेबल होंगे तो इस वजह से क्या होगा, ये सॉफ्ट हो जाएगी, उतना ज़्यादा हार्ड मटेरियल नहीं रहेगा। तो आप देखते हैं कि ग्रेफाइट एक सॉफ्ट जो है मटेरियल बन जाता है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, देखिए next, the pi electrons are delocalized over the whole sheets and they are mobile and graphite, that's why conduct electricity. तो यहाँ पर इसके पाई इलेक्ट्रॉन का डिलोकलाइजेशन होता है। इस प्रकार की ये जो अभी मैं, मैंने बात की हेक्सागोनल सीट की, वो इस प्रकार से होती हैं अलग अलग लेयर्स, और आपस में ये कनेक्ट हैं इस प्रकार के वैन डर वाल फोर्सेस से जो कि वीक होते हैं। ये थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होता है, जहां पर ये देख सकते हैं आप कि ये अल्टरनेटिव ये डबल बॉन्ड यहाँ पर प्रेजेंट है। तो इस कारण से ये क्या होगा, पूरे स्ट्रक्चर के ऊपर क्या होंगे, डिलोकलाइज होते रहेंगे और दैट्स वाई मोबाइल होंगे, यानी कि लगातार घूमते रहेंगे, और इस वजह से ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कर पाता है, ठीक है। तो ये है आपका ग्रेफाइट। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करेंगे very important, that is fullerene. Fullerene के बारे में आपने सुना होगा, fullerenes. When an electric spark is struck between graphite electrodes, soot is produced, and this soot is mainly carbon black but contains significant amount of carbon 16 carbon cluster compounds, sometimes called Buckminster fullerene. So यहाँ पर बेसिकली होता क्या है कि एक स्पार्क, अगर इलेक्ट्रिक स्पार्क दिया जाए ग्रेफाइट के इलेक्ट्रोड्स को और उससे एक सूत जो है वो प्रोड्यूस किया जाए, तो वो जो सूट है उसके अंदर ये इस प्रकार का एक मिक्सचर पाया जाता है और वो होता है कार्बन सिक्सटीन, और इस कार्बन सिक्सटीन को ही कहा जाता है, ये क्लस्टर की तरह पाया जाता है, इसको कहा जाता है दोस्तों बकमिनिस्टर फुलरीन या नॉर्मली फुलरीन्स के नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। सो बेसिकली यहाँ पर इलेक्ट्रिक स्पार्क को, को दिया जाता है ग्रेफाइट के इलेक्ट्रोड्स को, ठीक है। Fullerenes is easily extracted from the soot by dissolving them in the benzene and hydrocarbon solvent. तो जो बेसिकली जो सूत बना है उसमें अगर उसको हम बेंजीन या हाइड्रोकार्बन जो सॉल्वेंट है उसके अंदर डिसॉल्व कर लें तो वहां पर हम उसको उससे जो है आसानी से फुलरीन को अलग कर सकते हैं, यानी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं।
The C sixteen molecules look like rather like a soccer ball and it's sometime called a bucky ball. Okay, तो आपने इसका अगर स्ट्रक्चर देखेंगे कुछ इस प्रकार से फुटबॉल की तरह स्ट्रक्चर होता है या सॉकर बॉल की तरह आप कह सकते हैं इसको, और इसीलिए इसको बकी बॉल भी कहा जाता है। It is, it consist a fused system of five and six member rings. तो पाँच और छह मेंबर वाली फ्यूज सिस्टम का एक पूरा एक रिंग इसके अंदर पाई जाती है। फुलरीन्स आर कोवेलेंट, तो कोवेलेंट होते हैं ये, and hence their solubility in organic solvent. तो अगर कंपाउंड कोवेलेंट है तो वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिसॉल्व होता है, you know that. And this compound behaves as a superconductor below 18 kelvin, which means that is carries a electric current with zero resistance. So इस प्रकार से ये आपका फुलरीन है और कार्बन सिक्सटीन जो है इसका इलेक्ट्रॉन मतलब इसका रासायनिक नाम है। तो ये इस प्रकार का एक, उम, फुटबॉल लाइक स्ट्रक्चर इसका पाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, some important compound of carbon and silicon. तो अब हम कार्बन और सिलिकॉन के कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड्स की बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से इसके कंपाउंड्स होते हैं। तो देखिए इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है वो है कार्बन मोनोऑक्साइड, जिसको हम क्या कहते हैं, सीओ। कैसे बनता है? Carbon monoxide is a colourless, odourless, poisonous gas. तो पॉइजनस गैस होती है, कलरलेस है, ऑर्डरलेस है। It is formed when carbon is burn in the limited supply of air. तो लिमिटेड सप्लाई होनी चाहिए एयर की, और कार्बन को उसमें बर्न करने पर ये बना देता है कार्बन मोनोऑक्साइड। आपने देखा होगा कि जब आप चूल्हे में, अ, जलाते हैं लकड़ी तो वहां पर लिमिटेड सप्लाई होने के कारण से ऑक्सीजन की, और वहां पर वो, अ, कोयला जलने के कारण कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस होती है। या अगर कमरे के अंदर, बंद कमरे के अंदर इसको जलाया जाए तो दैट्स वाई जो अंगीठी जो जलाते हैं बंद कमरे के अंदर, तो वहां पर भी चूंकि एयर की जो है वो कमी हो जाती है और वहां पर तेजी से कार्बन मोनोऑक्साइड फॉर्म होती है, ठीक है, which is very poisonous. On commercial scale carbon monoxide is made by blowing steam through red and white hot coke as 473 and 1273 Kelvin to obtain mixture of carbon monoxide and H2 known as water gas और सिंथेसिस गैस। सो अगर कमर्शियल स्केल पर हमें फॉर्म करनी है तो कैसे फॉर्म करेंगे हम, क्या करेंगे, जो इसका कोक जो मिक्सचर है उसको, अ, वेपर, वाटर वेपर के साथ जो है लगभग 473 से और इतने इतने केल्विन, 1273 केल्विन के बीच में गर्म करेंगे और वहां पर हमें एक मिक्सचर प्राप्त होगा कार्बन मोनोऑक्साइड का और हाइड्रोजन गैस का, जिसको कि वाटर गैस के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर देखिए ये कार्बन है और वाटर जो वेपर है इसके साथ इसको जब गर्म किया तो ये एक मिक्सचर प्रोड्यूस करेगा कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस का, जिसको वाटर गैस के नाम से जाना जाता है, और साथ के साथ यहाँ पर जो हीट है उसको प्रोड्यूस करता है, ठीक है। Carbon monoxide is a good reducing agent, तो ये एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट भी माना जाता है, बिकॉज मैनी जो ऑक्साइड होते हैं मेटल के, उनसे ये मेटल को अलग कर सकता है, ठीक है। तो that's why it is called a good reducing agent. यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ये आयरन है, इसका जो ऑक्साइड है, इससे इसने इसको जब रिएक्ट कराते हैं तो यहाँ पर ये आयरन को अलग कर देता है और कार्बन डाइऑक्साइड को अलग करता है। उसी प्रकार कॉपर के ऑक्साइड से ये कॉपर को अलग कर सकता है, यानी रिड्यूस कर सकता है। That's why it is called a good reducing agent. चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिए, carbon monoxide is a toxic because it forms a complex with haemoglobin in the blood and this complex is more stable, prevents the hemoglobin in the red blood corpuscles from um, carrying oxygen round the body. This causes the oxygen deficiency and leading to unconsciousness and death cause. तो बेसिकली वही है कि जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो वही टॉक्सिक होती है, क्योंकि तेजी से क्या करेगी, ब्लड में घुलती है, ब्लड में हीमोग्लोबिन से घुलकर एक इस प्रकार का कॉम्प्लेक्स बना लेती है, जिस कारण से ब्लड जो की जो हीमोग्लोबिन की जो ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी होती है वो कम हो जाती है। जो ऑक्सीजन नहीं ले जा पाएगा तो क्या करेगा, ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी हो जाएगी बॉडी के अंदर और इस कारण से बेहोशी छाने लगेगी और मृत्यु भी हो सकती है और इसके कारण से साइलेंट डेथ होती है। आपने देखा होगा many times incidents are reported when peoples in their house light up अंगीठी in their rooms and sleep and सुबह पता चलता है दे आर डेड ऑल। तो यहाँ पर इस प्रकार से जो है इस ये हानिकारक इसके कारण होते हैं। नेक्स्ट देखिए carbon dioxide. Carbon dioxide is a colourless and odourless gas. It can also be made by burning carbon और carbon containing fuels in excess of air. तो ये तो सिंपल है कि कार्बन है और उसको एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन में जो है जब इसको ट्रीट करते हैं तो ये कार्बन डाइऑक्साइड को फॉर्म करता है गैस को। ओके, और उसके अलावा मीथेन जो है उसके साथ भी ऑक्सीजन को एक्सेस अमाउंट में ट्रीट करने पर कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर प्रोड्यूस होता है। Carbon dioxide gas can liquefied under pressure between minus fifty seven degree Celsius to plus thirty one degree Celsius. इनके बीच में ये लिक्विफाइड किया जा सकता है और सॉलिडिफाइड भी किया जा सकता है। The solid is produced as white snow by expanding the gas from cylinders. This is compressed into blocks and solid and solid CO2 which is called a dry ice and also known as a curd ice, है ना, कर्ड आइस। तो बेसिकली यहाँ पर अगर इसको कंप्रेस करते हैं ब्लॉक्स के अंदर तो ये एक व्हाइट स्नो की तरह जो है आपका सो कर बन जाता है, जिसको कि ड्राई आइस, सूखी आइस कहते हैं या कर्ड आइस भी इसको दूसरे नाम से जाना जाता है। अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो ये रेजोनेंस जो है स्ट्रक्चर शो करता है इस प्रकार से। यहाँ पर जो डबल बॉन्ड है उसकी शिफ्टिंग होती रहती है। ये, ये आप देख सकते हैं ये इधर है और यहाँ पर इधर आ गया। और ये एक जो पाई बॉन्ड का जो डिलोकलाइजेशन है इसके बीच में होता रहता है, दोनों के बीच, दोनों ऑक्सीजन एटम्स के बीच में। नेक्स्ट देखिए सिलिकॉन डाइऑक्साइड। सिलिकॉन डाइऑक्साइड के बाद देखते हैं, ये भी हमने ऊपर थोड़ा सा देखा था। About 95% of earth crust is composed of silicon, silicate minerals और silica. Two oxide of silicon, silicon oxide and silicon dioxide have been reported. तो बेसिकली सिलिका के दो ऑक्साइड होते हैं, एक तो सिलिका के ऑक्साइड हो गया, एक डाइऑक्साइड हो गया। ये लार्ज नंबर में अपने क्वार्ट्ज के अंदर और सैंड के अंदर पाए जाते हैं, ये हमने पहले भी बात की थी। Silicon monoxide is thought to be a formed by high temperature reduction of SiO2 with Si, but is existent at room temperature is in doubt. तो यहाँ पर जो सिलिकॉन डाइऑक्साइड है उसको जब सिलिका के साथ ट्रीट करते हैं तो ये सिलिका ऑक्साइड के अंदर चेंज हो जाता है। Silica oxide is commonly called as a silica and it is widely form in sand and quartz. तो सैंड एंड क्वार्ट्ज के अंदर ये वाइडली देखा जा सकता है। Silicon oxide form as a infinite three dimensional structure. SiO2 is a high melting solid. तो ये हम पहले भी बात कर चुके हैं कि इनका एक थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर ये सो बनाते हैं, जिस वजह से क्या होता है, इनके जो मेल्टिंग पॉइंट है वो अप्रोक्सीमेटली थोड़ा हाई हो जाता है। And each Si is a tetrahedron surrounded by four oxygen atom. तो अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर ये टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर शो करता है, जिसमें कि प्रत्येक सिलिका जो है वो चार ऑक्सीजन से घिरा होता है। तो आपने इसका जो स्ट्रक्चर है वो देखा होगा। Each corner is shared with other tetrahedron and thus giving an infinite array. तो बेसिकली ये एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स इसमें जुड़ते चले जाते हैं। ऐसे ही हम बात करें सिलिकॉन्स की, the silicons are groups of organosilicons polymers. So यहाँ पर जो ऑर्गेनोसिलिकन्स हैं वो होते हैं बेसिकली जो सिलिकॉन्स हमने ऊपर बात की उसी में अगर हम दो ग्रुप्स को ऑक्सीजन को हटा के यहाँ पर दो ग्रुप्स लगा दें तो ये आपका एन नंबर ऑफ पॉलीमर्स जो है इसमें बनेंगे, सिलिकॉन्स बन जाएंगे एज द रिपीटिंग यूनिट, है ना। ये जो यूनिट है इसको बार बार रिपीट करते जाएंगे तो वहां पर सिलिकॉन फॉर्म होता है। कैसे फॉर्म होता है? They have wide variety of commercial uses as a fluid oils and elastomers and resins. तो यहाँ पर बेसिकली होगा क्या, जो सिलिका है उसकी आपका मेथिल क्लोराइड से सबसे पहले मिथाइल क्लोराइड से रिएक्शन कराएंगे कॉपर कैटलिस्ट की प्रेजेंस में, तो ये C S three two S I C L two में चेंज होगा और इन प्रेजेंस ऑफ वाटर ये चेंज हो जाएगा सिलिका सी एस थ्री का whole twice S I O H का होल ट्वाइज, यानी कि हाइड्रोक्साइड यूनिट में चेंज होगा। इस प्रकार की जो दो यूनिट है वो जब जुड़ेंगी, यहाँ पर देखिए एक यूनिट ये है और एक यूनिट ये है, ये यूनिट जो है जुड़ेंगी, वाटर जो है माइनस का रिमूव हो जाएगा इनमें से और ऑक्सीजन से ये यूनिट दोनों जुड़ जाएंगी। तो इस प्रकार की एन यूनिट जो है वो जुड़कर सिलिकॉन्स को बनाएंगी, ठीक है। ये एक पॉलीमर की तरह इसीलिए यूज होता है क्योंकि इसमें एन नंबर ऑफ यूनिट्स जुड़ती हैं। नेक्स्ट देखिए silicates, we are talking about silicates.
About 95% of the earth crust is composed of silicates minerals और सिलिका। तो अगर हम बात करें अर्थ क्रस्ट पे तो बहुत ज़्यादा अमाउंट में पाया जाता है अर्थ की क्रस्ट पे ये है ना, जो हमारी अर्थ की क्रस्ट है उसमें जो सॉइल पाई जाती है उसमें बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट में पाया जाता है सिलिकेट्स और या सिलिका भी कह सकते हैं। Silicates can be prepared by fusing an alkali metals carbonate with sand in an electric furnace at 1400 degree Celsius. तो अगर हम एक मेटल का कार्बोनेट लेते हैं, जैसे कि सोडियम कार्बोनेट लिया और 14,000 डिग्री सेल्सियस पर किसी फर्नेस में इसको गर्म किया तो ये कार्बन डाइऑक्साइड और आपके नाइट्रो सोडियम के ऑक्साइड के अंदर टूट जाएगा। और इसको जब हम सिलिका के ऑक्साइड से ट्रीट कराएंगे तो यहाँ पर ये सोडियम का जो है आपका सिलिका ऑक्साइड फॉर्म होगा, ठीक है। तो the produce product is soluble gas of the sodium and potassium silicate. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कंपाउंड थे जो कि हमने देखे किसके, कार्बन के और सिलिकॉन के। तो फ्रेंड्स इस ग्रुप के अंदर इतना ही जो इंपॉर्टेंट बातें थी वो थी, और वो जो भी बातें थी वो हमने डिस्कस कर ली, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो अभी के लिए इतना काफी है, जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। अभी के लिए इतना काफी है। Thank you so much, good night.